आदर दोस्तों मैं हूँ शहजादा लंबरनी आप देख रहे हैं दा बरनी शो आज हम अपनी शो में जो मुद्दा लेकर के आए वो मुद्दा बहुती गंबीर है गंबीर इसलिए चुकि बार-बार ये चर्चाएं चल रही हैं कि ज्यानवापी महजित के परीसर के अंदर जो चीज मिली है वो फवारा है या फ़र शिवलिंग है हिन्दू पक्ष का दावा है कि वो शिवलिंग है और उनका कहना है कि जो मंधिर है काशी विशुनात मंदिर उसके अंदर नंदी बेटे हुए हैं शिवलिंग की तरफ मुब करके और वो इंतजार कर रहे हैं बरसों की उनकी तपस्याय है हिंदु भक्त जो हैं वो बाकाइदा अपनी आस्था में लीन है उनकी अपनी एक आस्था है वो उसमें लगे हुए हैं जन्तान को काम मिल गया है वो बेरोजगारी जैसे मुद्दों से पूरी तरह भटक चुकी है लेकिन ऐसे में मुस्लिम पक्ष के वकीर रई सहमन अंसारी की तरफ से एक तरक दिया है और इस तरक में वाकी में बाकी बाते समझने की हैं चुके जो शिवलिंग का आकार होता है जो आम तोर पर जो शिवलिंग लगाए जाते हैं वो एक पत्थर होता है इस तरह की शेप का लेकिन वो पत्थर पूरी तरह से चप्टा होता है उस पर कोई चीज नहीं बनी होती है किसी तरह का कोई कट नहीं होता है लेकिन जो चीज महजद के अंदर मिली होस के अंदर जो चीज मिली है उस पर ये सवार उठने लगे हैं कि आखर ये शिवलिंग कैसे हो सकता है क्योंकि शिवलिंग के उपर किसी तरह का कोई छेद नहीं होता है फवारा जो बात की जारी है फवारे के अंदर छेद होता है जिससे पानी बाहर निकलता है मुस्लिम पक्ष के वकीर रईस एमद अंसारी का भी यही कहना है कि यदि ये शिवलिंग होता तो इसके अंदर छेद ना होता चुकि ये एक फवारा है इसलिए इसके अंदर छेद है और यही तरक सबसे मजबूत तरक है कि फवारे में छेद होता है और शिवलिंग आप पूरी दुनिया में कहीं घूम लीजे कहीं पर भी शिवलिंग के अंदर आपको जो पत्थर का शिवलिंग वना होता है उसके अंदर आपको छेद नहीं मिलेगा किसी भी शिवलिंग में आई आपको दिखाते हैं रई सेमद अंसारी क्या कह रहे हैं जो मुस्लिम पक्ष के वराण सी कोट के अंदर वकील थे जिस तरह कहना है कि मजजिद में श्यूलिंग पाया गया है विलकुल गलुथ है मजजिद तो आपने देगा कि किस तरीके से साफ तोर पर दोनों चीजों को डिफ्रेंशेट किया गया है कि विशिवलिंग में छेद नहीं होता है जबकि फवारे में पानी के लिए छेद लगाया जाता है हिंदू पक्षक का कहना है कि यदी फवारा है तो चल क्यों नहीं रहा है ये जरूरी थोड़ी है कि हर फवारा हर समय चलते रहे हैं और सदियों पुराना बना हुआद चले ये जरूरी थोड़ी नहीं है ऐसे मैं सवाल यह उठता है कि आखिर फवारे को शिवलिंग बनाने की ये कहानी किस हद तक जाएगी कहां तक पहुँचेगा ये मामला सुप्रिम कोर्ट में अभी ये मामला पहुच गया है सुप्रिम कोर्ट में सुनवाई होनी है देखने होगा कि आगे इस मामले में क्या-क्या चीज़ें होती हैं हम आपको अपडेट करते रहेंगे आपसे मारी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सबस्काइब जरू करें और इस वीडियो को शेयर जरू करें और आप हमें सोशल मीडिया पर यारी इंस्टा, ट्विटर और फेस्बुक पर फालो करने के लिए वीडियो के नीचे जो लिंक्स दियों हैं उन लिंक्स पर जाकर आप हमें सोशल मीडिया पर फालो कर सकते हैं बहुत बहुत शुक्रिया